पिडिये छातरों नमस्कार अनलॉक एश्टेडी के दस्मिक एक्षा के गनीत में आपका स्वागत है आज हम लोग प्रश्णावली 5.12 के प्रश्ण संख्या एक को सॉल्फ करेंगे इससे पहले कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल दी और एनमा पद एन है ठीक है बच्वा इस सवाल में कुल 5 भाग है भाग एक भाग दो भाग तीन भाग चार और भाग पांच सब्सक्राइब का मान तीन है इन का मान आठ है और और एन का मान पता नहीं है तो यहां हमें एन का मान निकालना है ठीक है तो आई ये एन का फर्मूला देख लेते हैं एन का फर्मूला होता है ए प्लस एन माइनस वन गुने डी ठीक है इस फर्मूला पे प्रस्न संख्या एक ही नहीं पूरा प्रस्नावली आपका स्वल्ब हो जाएगा ठीक है इसलिए इस फर्मूला को आप लोग ध्यान रखेंगे तो हम लोग फर्स्ट भाग को हल करेंगे ठीक है फर्स्ट भाग में एक कामान कितना है साथ तो लिखेंगे साथ डी कामान है तीन तो लिख लेते हैं तीन इन कामान है आठ तो इन कामान लिखते हैं आठ और एन कामान पता नहीं है यान कामान हमे निकालना है ठीक है तो ए अन का फर्मूला हमने आपको बताया एन बराबर ए प्लास एन माइनस वन गुने डी ठीक है तो एक आमन कितना है लिखते हैं ए साथ प्लस एन माइनस वन यह निन का मान आठ है तो आठ माइनस वन और डी का मान है आपका तीन तो लिखते हैं तीन ठीक है अब साथ आठ में से एक माइनस हो जाएगा तो क्या आएगा साथ साथ में तीन तो सात्या 21 अब 21 और साथ कितना हो जाएगा अठाइस यही मेरा इंसर चलायागा अब बढ़ते हैं भाग नमबर दो में भाग संख्या 2 है आपका एक कामान माइनस अठारा तो लिख लेते हैं माइनस अठारा डी कामान पता नहीं है यहीं हमें निकालना है इन कामान कि दास है तो लिखते हैं दस और अकामान कह रहा है सुने में फर्मूला वही रहेगा एए न बराबर ए प्लास एन माइनस 1 गुने डी कामान की तो दो सुनने हम यहां भी लिख सकते हैं और यहां भी लिख सकते हैं क grate 아닌 ही है अब एकमन क्या है माइनस कि 18 प्लस इन इन कमन कितना है 10-1 और डी कमान पता नहीं है ठीक है बराबर सुने तब हम क्या करेंगे कि माइनस आठारह प्लास दस में से गया तो 9 उंदी से गुना होगा तो क्या हो जागा 9डी बराबर सुन ना कि तो माइनस आठारह बराबर प्लास नोडी है तो बराबर के बाद हम इसको माइनस नो कर सकते हैं ठीक है तो जब डी का गुनान क्या है नौ है तब लिखेंगे इसलिए डी बराबर माइनस अथारह बट्टा माइनस नौ क्योंकि डी के साथ जो गुनान खोता है वह नीचे चलाता है माइनस से माइनस कैंसिल हो जागा ना दूनी कर एंन माइनस वन गुने डी ठीक है तो अन का मान कितना है म hè टेकत तो यहां लीक्ते हैं माइनस पाच बराबर है तो बराबर देंगे कामान bonus हमें पता नहीं नहीं है तो a के जगाए पर कुई maan नहीं है तो क्यार करेंगे a का a लिख देंगे plus n minus 1 तो n का maan कितना है 18 minus 1 गुने d का maan कितना है minus 3 minus 5 बड़ाबर a plus 18 में इसे 1 गया तो कितना आगा 17-3 ठीक अब माइनस 5 बराबर A प्लस माइनस माइनस सतरतिया 51 ठीक है अब इधरवाले भाग को हम पहले कर लेते हैं ज़त knit A 51 और माइनस 5 तो कर देंगे प्लस 5 बराबर 0 तो A माइनस 51 में प्लस 5 देंगे तो क्या हैगा 46 ब्राबर 0 इसलिए यह बराबर क्या हो जागा माइनस 46 बराबर के बाद प्लस 46 हो जागा ठीक है यही मेरा फाइनल अंसर हो जागा अब भढ़ते हैं भागसंख्या 4 में यहां भी क्या करेंगे एयन का फॉर्मूला लेकर लेते हैं पहले तो एयन बराबर a plus n minus 1 गुने d ठीक है तो a n कमान कितना है 3.6 तो लिखेंगे a n के नीचे 3.6 a कमान कितना है minus 18.9 प्लस है तो प्लस n minus 1 तो n कमान तो पता नहीं है कोई बात नहीं minus 1 और डी कमान क्या है 2.5 ठीक है अब क्या करना है 3.6 बराबर minus 18.9 प्लस अब 2.5 का गुणा एन में भी होगा और minus 1 में भी होगा ठीक है तो 2.5 में न से गुणा हो जागा तो क्या हो जागा 2.5 in और minus plus minus 2.5 में एक से गुणा होगा तो 2.5 ठीक है अब क्या करते हैं 3.6 बराबर हटा देते हैं बराबर के बाद जो भी संख्या प्लस में है माइनस में लिखेंगे माइनस वाले को प्लस में लिखेंगे तो माइनस 18.9 है तो क्या करेंगे प्लस 18.9, प्लस 2.5 अले है तो माइनस 2.5 है तो क्या हो जागा प्लस 2.5 ठीक है बराबर सुने कر देते हैं अब एस संख्या प्लस में है एभी प्लस में है और वी प्लस में है ठीक है तो 3 बलस प्लस वाले को हम एक साथ कर लेते हैं कितना है तीन दसम लब छे 18 दसम लब नौ और दो दसम लब पांच दो दसम लब पांच ठीक है तो नो छोह 15 15 15 पांच 20 का सुन ने हासिल 2 ठीक है तो 3 और 2 5 आठ्वाच तेरह 14 15 के 5 हासिल एक एक और एक दो क्या आए 25 दसंबलब सुने ठीक है तो लिखेंगे 25 दसंबलब सुने और माइनर 2.5 न है तो बराबर कर लेते हैं 2.5 इन ठीक है इसलिए न बराबर 25 दसंबलब सुने ऊपर चला जाएगा और 2.5 चुकि यह इनका गुनांख है इसलिए नीचे आ जाएगा ठीक है दसमलब से दसमलब कैंसिल कर देते हैं और 250 को 25 से कैंसिल कर देते हैं कितने मरतब्बे 10 मरतब्बे ठीक है तो इन का मान कितना आ गया 10 यही मेरा है final answer चलाता है अब भरते हैं भाग संख्या 5 में भाग संख्या 5 में एकमान तिंदों पांच है टिंद का मान सुन हैन के मान 105 है और एच्ण का मान पता नहीं जह Self मान को हमें निकालना हूं प्लस एप 151 मोजया चींका ळैए और प्लस एडीक होता है न थे इन का मान तो येद़न नका मान 105 है 105 माईनस वन हे तो ओन और कितना है सुने ठीक है कितना निकल गया थिंदर समलाव पांच यह आपका फाइनल इंसर चला आएगा बच्चों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद